तो हेलो दोस्तों, हम अकाउंट ट्वेल्थ के CGBSE को आज अकाउंट में लाभ हानि खाता कैसे बनाते हैं उसका पूरा डिटेल से बताने वाले हैं। अगर ये आप वीडियो देखते हैं तो आपके पास लाभ हानि खाता वाला कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप यूँ चुटकियों में सॉल्व कर लेंगे, हम गारंटी देते हैं। तो चलो वीडियो में देखते हैं। तो दोस्तों अगर आप ट्वेल्थ का तैयारी करते हैं कोई भी बोर्ड एग्जाम का, तो उसमें सबसे पहले ब्लू प्रिंट देखो कौन से पार्ट से कितना नंबर का आएगा और उतना ही नंबर का तैयारी करें। इससे क्या होगा कि आपका टाइम का भी बचत होगा और आपको कम पढ़ना पड़ेगा। तो दोस्तों आपका दो अध्याय से एक क्वेश्चन चार नंबर का आने वाला है और एक क्वेश्चन तीन अध्याय से आने वाला है, वो भी अथवा में रहेगा, या तो दो अध्याय का बनाओ या तो तीन अध्याय का। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन तीन अध्याय का आया है और एक दो का। तो दो वाले में आपको बनाना है लाभ हानि खाता और उसमें बनाना है और इसमें बनाना है ख्याति का मूल्य निकालना है। तो दोस्तों आपको जो क्वेश्चन बनाना है उसको देख लीजिएगा। ये वाला वीडियो, ये वाला क्वेश्चन का अभी हम बता रहे हैं और दूसरा वीडियो आएगा उसमें ख्याति का मूल्य वाला बताएंगे। तो आप पेपर का क्वेश्चन देख रहे थे वो उन्नीस बीस का एग्जाम का है। देखिए यहाँ पे बुक से भी मैं दो तीन क्वेश्चन उठा के रखा हूँ जिससे आपको समझ आ जाए कि ये कौन से अध्याय का कैसा क्वेश्चन है। तो इसमें आपको सीधा और सीधा लाभ हानि खाता बनाना है दोस्तों, ना तो जर्नल एंट्री करना है और ना कुछ करना है। तो ये देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आपको छोटा सवाल बनाना है, ज़्यादा बड़ा नहीं आएगा, चार नंबर में, इसका मैं गारंटी देता हूँ आपको। तो चलिए वो जो क्वेश्चन आया है उसका हल हम बनाते हैं और आपको पूरा डिटेल में समझाते हैं। तो लाभ हानि खाता बनाने से पहले ये वाला जो इसका सूत्र है उसमें थोड़ा सा नज़र डाल लीजिएगा, एक बार देख लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको जो क्रेडिट साइड है सिर्फ दो चीज़ करना है, आहरण पर ब्याज निकालना है और शेष लाया गया, बाकी सब जो भी क्वेश्चन में आएगा उसको इस पार डेबिट साइड उतार देना है। तो चलिए हम आपको क्वेश्चन बनाए हैं उसको आपको हम अच्छी तरीके से समझाते हैं। दोस्तों लाभ हानि खाता बनाने से पहले आपको क्वेश्चन को देखना है। तो इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ क्या चीज़ दिया है, बीस हज़ार, सोलह हज़ार और छः सौ रुपये पाने का अधिकारी और छः परसेंट वार्षिक ब्याज पर। पूरा क्वेश्चन खत्म। इसमें शेष लाया गया है बारह हज़ार। तो दोस्तों आपको सिर्फ दो चीज़ ध्यान रखना है, पूंजी पर कितना परसेंट ब्याज दिया जाता है और वेतन कितना दिया जाता है या कमीशन, और शेष लाया गया कितना है। तो चलिए हम क्वेश्चन के आते हैं। सूत्र के हिसाब से पूंजी पर ब्याज को डेबिट साइड रखना है और शेष लाया गया तो उस साइड। तो दोस्तों आपको
क्या English bolne से लगता है आपको डर? तो डरना बंद कीजिए और Doubtnut के English Speaking Course से आज ही जुड़ जाइए।
टॉप
एक्सपर्ट्स आपको हिंदी भाषा के माध्यम से English बोलना सिखाएंगे एकदम बेसिक। English बोलने में आती है हिचकिचाहट?
से।
अगर आप इंटरव्यू के लिए English की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप English में हीरो बनना चाहते हैं तो आज ही खरीदिए Doubtnut App के कोर्स को और बन जाइए English में हीरो।
आपको सिर्फ शेष लाया गया अगर दिख रहा है तो क्रेडिट साइड उसको रख दीजिएगा और उसके बाद पूंजी पर ब्याज निकाल लीजिएगा। पूंजी पर ब्याज कैसे निकालते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा, या तो आपको नीचे में हम बता दिया जाएगा। और वेतन को देख लीजिएगा, वेतन को इस साइड रख लीजिएगा दोस्तों। तो पूंजी पर ब्याज कैसे निकालते हैं उसको हम आपको चलो बताते हैं। तो दोस्तों आपको बीस हज़ार रुपये दिया है और छः परसेंट ब्याज के साथ, तो बीस हज़ार गुणा, यहाँ पे देखिए सूत्र लिखा है, पूंजी गुणा ब्याज गुणा सौ। तो दोस्तों पूंजी कितना है बीस हज़ार और गुणा ब्याज कितना है छः, और नीचे में सॉरी दो शून्य से दो शून्य को काट लीजिएगा, छः शून्य शून्य छः शून्य शून्य छः दूनी बारह। तो दोस्तों यहाँ पे बारह सौ आ गया। वैसे ही जो अशोक का है उसको निकाल लीजिएगा। तो दोस्तों पूंजी पर ब्याज को ऊपर रख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे वेतन भी हम लिख लिए हैं। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, दोनों साइड को बराबर करना है, बारह बारह हज़ार दोनों साइड आना ही चाहिए। जो डेबिट साइड है और जो क्रेडिट साइड है उसको घटा दीजिएगा और उसके बाद हम चालो आपको बना के दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों क्रेडिट साइड बारह हज़ार है और डेबिट साइड कितना है अपना सत्ताईस सौ, उसको टोटल को जोड़ लीजिएगा। तो सत्ताईस सौ में बारह बारह हज़ार में सत्ताईस सौ को घटा देंगे तो नौ हज़ार दो सौ बयालीस आएगा, नौ हज़ार दो सौ बयालीस। तो आपको क्या करना है, अगर साझेदारों का जो है प्रतिशत प्रतिशत दिया जाता तो हम आपको उसी हिसाब से बटे में निकालते, लेकिन आपको कुछ नहीं दिया है बराबर बांट देंगे चार हज़ार छः सौ बीस, चार हज़ार छः सौ बीस। तो दोस्तों चलिए हम आपको एक बार और दिखा देते हैं। दोस्तों तो यहाँ पे देखिए हानि से मतलब लाभ होगा तो उस पर लिखेंगे क्रेडिट से, और इस पर हानि से आलोक छः हज़ार दो सौ, छः हज़ार, चार हज़ार छः सौ बीस और अशोक छः हज़ार दो सौ बीस। दोस्तों मैं समझ सकता हूँ कि जल्दी जल्दी हो गया ये वीडियो, अगर आपको डिटेल में चाहिए तो एक बार कमेंट कीजिए, आपके लिए एक नंबर का वीडियो बनाऊंगा। बाय दोस्तों।